दोस्तों जैसे ही चेन नई सुपर किंग के आतों मुंबे इंडियंस की टीम को IPL 2013 के 12 मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा मगर दोस्त आब मुंबा इंडियांस की मालकेन नीता अम्मानी ने गोस्चे में आकर सुर्य कुमार यादब को IPL 2023 से बाहर का रास्ता दिखा दिया आखिर कर गाई साब भी जानना चाहते हैं क्या है पूरी खबर तो इस वीडियो को लाइक किजिए साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब करें बहला कंद बाईए और लोड़िकेशन पर क्लिक करना बिलकुल ना भूलें दोस्ता जैसा कि आप सबी को पता है सुर्य कुमार यादब कितने बहंकर खिला रही हैं मगर दोस्ता बीते काले CSK और मुंबा इंडियान्स के बीच में IPL 2030 का बारवा मोकाबला खिला गया था जिसमें मुंबा इंडियान्स की टीम ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 187 रन इस्कोर बोर पर लगाए थे 8 विकेट कोने के बाद मगर दोस्ते इस लक्स का पीछा CSK की टीम ने 18.1 एक कोवर तकर लिया 169 रन इस्कोर बोर पर लगागा और इस मोकाबले को 7 विकेट के बड़े अंतर से जित लिया मगर दोस्ता आपको बता दें नहीं सूर्य कुमार यादाव RCV के खिलाब चल पाए और नहीं CSK के खिलाब चल पाए और सिर्फ एक रन बनाकर आउट हो गए और ऐसा ही हल हुआ था ऑस्टेलिया के खिलाब ODI सीरीज में जबकि ODI सीरीज में तो तीनों मैचों में जीरो जीरो रन पर आउट होते मगर दोस्ता आप मोमें इंडियांस की मालकेन नीता अम्मानी सूर्य कुमार यादव पर बड़ा एक्शन ले सकती है वैसे का इस आप नीचे कॉंट लोक्स में बताना क्या सूर्य कुमार यादव को IPL 2023 से बाहर करना चाहिए या फिर नहीं